मेरे हाथ में आज आप ये तीन डॉग के स्टैचू देख रहे होंगे। तो हम आगे बढ़ने से पहले ये समझ लें, ये डॉग यानी कि अगर हम इसका हिंदी नेम बोलें तो इसे बोला जाता है कुत्ता। कुत्ता क्यों बोला जाता है? कई बार आप इंसान को भी कुत्ता बोलते होंगे, इंसान को भी कुत्ता बोला जाता है। बहुत सारी कंडीशन है। कुत्ते की अगर हम बात करें, डॉग यानी कि वो एक जीव जो कि दरवेश कहा जाता है या फिर दूसरों पे आश्रित होने वाला एक ऐसा जीव है जो हमारे समाज में हमारे समाज का हिस्सा है और कई बार दोस्ताना व्यवहार भी इसका होता है। ऐसा व्यवहार तो इंसान का भी होता है। इंसान यानी कि वो व्यक्ति जो दूसरों के ऊपर आश्रित होकर रहता है, दूसरों के दबाव में होकर रहता है, सेम वही कंडीशन एक कुत्ते की होती है। कुत्ता अगर आपके घर के बाहर आएगा और आपको गुर्राएगा तो आप चप्पल फेंक के मारोगे, डंडे से भगाओगे, कुछ ना कुछ करोगे, उस कुत्तों के भगा दोगे। वही कंडीशन एक इंसान की होती है, जब वो किसी पर आश्रित होता है तो एक कुत्ते की ज़िंदगी जी रहा होता है। और यही कुत्ते की ज़िंदगी, देखिए लाल किताब में कुछ बातें सीधी कही गई हैं जिन्हें कि तीर की तरह वो बातें लगती हैं। तो इंसान की ज़िंदगी कुत्ते वाली कब होती है और वो कुत्ते वाली ज़िंदगी से वो क्यों निकले? अगर वो नहीं निकलेगा तो जीवन भर वो कुत्ते वाली ज़िंदगी यानी कि दूसरों पर आश्रित होकर ही बिता देगा। ये स्टैच्यू के उपाय पर आने से पहले कुछ बातों को ध्यान से गौर फरमा लेना है, क्योंकि जो बातें कही जाएंगी हो सकता है वो आपको बुरी भी लगें, पर वो बातें समझने वाली हैं। तो दोस्तों, मैं तो बदनाम हूँ ही, क्योंकि सीधी बातें करता हूँ, कोई बातें छुपी नहीं होती हैं। तो इतना भी ज़रूर समझ लीजिए कि अगर सीधी बातें अगर कही जाती हैं तो वो आपके भले के लिए होती हैं, आपके भलाई के लिए होती हैं, आपके लिए फ़ायदे वाली होती हैं। कुछ बातें कड़वी ज़रूर हो सकती हैं, पर उनका जीवन में बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंस होता है। कुत्ते की अगर हम बात करें, तीन दुनियावी कुत्तों की बात की गई है लाल किताब के अकॉर्डिंग। तीन दुनियावी कुत्ते वो कौन से होते हैं? नाने के घर यानी कि नाना के घर जो नाती होता है वो कुत्ता कहलाया जाता है, यानी कि साला जो होता है अगर मान लीजिए अपने जीजा के घर है तो वो कुत्ता कहलाएगा। अगर मान लीजिए कोई जवाई है, अगर वो अपने ससुराल में रहता है तो वो कुत्ता कहलाया जाता है। यानी कि तीनों कंडीशनें जो हैं एक आश्रित व्यक्ति पर लागू होती हैं और ये कंडीशन उनके लिए सबसे बुरी हो जाती हैं जिनकी कुंडली में शनि अगर तीसरे खाने में हो यानी कि थर्ड हाउस में हो, अगर केतु खराब हो और साथ ही साथ सूर्य खाना नंबर एक, तीन या पाँच में हो और अगर मान लीजिए ये शनि के साथ भी आ गया तब भी कंडीशन ख़राब हो जाती हैं। तो कुल मिला के हालात देखी जाती हैं। अगर शनि खाना नंबर तीन में है, चंद्र खाना नंबर दस में है या शनि खाना नंबर तीन में है, साथ में सूर्य भी है और साथ में पूरी कुंडली में अगर हम देखें केतु भी खराब है, केतु भी अगर मान लीजिए मंदा है, कहीं पर बुरी हालात का है, केतु नष्ट हो गया, शुक्र मारा गया तो केतु खराब हो जाएगा, तब इस केस में समझ लीजिए खाना नंबर तीन का शनि आपके लिए काफ़ी जहरीला हो जाता है। और ऐसे शनि के लिए ये कहा गया है, मर्द और माया आपस में कभी नहीं मिल पाते, यानी कि ऐसा व्यक्ति फाइनेंशियली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल करता है। एक्चुअल रीज़न इसका यही आता है कि ऐसा व्यक्ति फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा ट्रबल लाइफ में उसको मिलती है और बहुत सारी ट्रबल्स आती हैं, जैसे कि उसका मकान नहीं बन पाता, पैसों की दिक्कतें रहती हैं, इंसान फाइनेंशियली कहीं ना कहीं लोगों से कर्जा ले लेके अपना जीवन चलाता है, इंसान के ऊपर बहुत सारे कर्जे होते हैं, इंसान कभी भी पैसों का सुख नहीं भोग पाता है, शारीरिक दिक्कतें वो बहुत रहती हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें धन के नुकसान की तरफ इंसान को लेकर जाती हैं। इंसान अगर मकान बनाने की सोच ले तो एड़ी चोटी का जोर लगा देता है, उसके जूते घिस जाते हैं, पर वो मकान नहीं बना पाता कि एक मकान सिर छुपाने के लिए अपने पर, अपने लिए कहीं पर अपने परिवार के लिए सिर छुपाने की जगह वो बना सके। ये सब शनि, खाना नंबर तीन, केतु के खराब होने, चंद्र के खराब होने और साथ ही साथ सूर्य के साथ शनि के आपस में मिल जाने के कारण ये कंडीशंस बनती हैं। तब इस केस में लाल किताब में एक बहुत ही सुंदर उपाय कहा गया है कि अपनी लाइफ को कुत्ते की ज़िंदगी से बाहर निकालो, किसी के ऊपर आश्रित मत हो, सेल्फ डिपेंडेंट बनने की कोशिश करो और रिश्तेदारियों से थोड़ा दूर रहो। जैसे कि अगर मान लीजिए आप घर जवाई बन के बिल्कुल ना रहें, मत रहिए घर जवाई बनकर, और इस तरीके से आप कुत्ते की सेवा भी करते रहिए। तीन दुनियावी कुत्ते अगर आप इस तरीके से सेवा करेंगे, अगर आपका कोई नाती है तो उसकी सेवा करिए, आप कहीं ससुराल में जाके मत रहिए और साले की सेवा करते रहिए, और अगर आपके जीजा यानी कि बहनोई हैं तो उनके घर मत रहिए जाके। अब ये कंडीशंस हो गई कि आपको ये सब कुछ करना है। अब इसके साथ साथ आपकी ज़िंदगी, आपने अगर मान लीजिए इस तरफ पर काबू पर पा लिया, अपनी इन चीज़ों पर काबू पा लिया, तो समझ लीजिए आप इस दलदल से निकलने के लिए तैयार हो और अपनी ज़िंदगी खुशहाल जीने के लिए तैयार हो। अब आपको करना क्या है, आपको करना है इनकी सेवा, यानी कि इनकी समय समय पे मदद करते रहें, जितना आपका सामर्थ्य है, जिस हिसाब से आप मदद कर सकते हो मदद करते रहें, इनके साथ बिगाड़िए मत। और इसके साथ साथ आपको क्या करना है, तीन कुत्तों की सेवा भी करिए, बाहर जाके कुत्तों की सेवा करिए। इसके साथ साथ आपको सही करना है कुंडली में केतु को। केतु का ही उपाय कहा गया है शनि को सही करने के लिए। हम डायरेक्ट शनि को पकड़ के उपाय नहीं करेंगे, हमें उपाय करने हैं इनडायरेक्टली शनि के सही करने के लिए। फाइनेंशियली जो आप मर्द हैं, आपके जीवन में फाइनेंशियली प्रॉब्लम आ रही है, उसको सही करने के लिए आपको तीन कुत्तों की सेवा, बाहर जाइए, कुत्तों को कुछ ना कुछ खिलाइए, उनकी सेवा करते रहिए, उनके परेशानियों में उनके काम आइए। मान लीजिए कोई ज़ख्मी है, कहीं पर किसी को चोट लगी है, इलाज करवाइए, जो आपसे बन पड़ता है करिए, चाहे रोटी दीजिए, चाहे बिस्किट दीजिए, कुछ भी दीजिए, आप उनकी सेवा करते रहिए। और जैसे ही आप सेवा करना शुरू करोगे, आप ऑटोमेटिकली अपने आप को फाइनेंशियली फ्रीडम महसूस करोगे कि आपके जीवन में पैसा आना शुरू हो गया है। आप कर्जे से निकलोगे, किसी ना किसी तरह की आपकी व्यवस्थाएं, आपकी सर्कस आपकी सरकमस्टांसेस ऐसी बनेंगी कि आप इन कर्जों से निकलोगे। और अगर मान लीजिए आप कुत्ते की सेवा नहीं कर सकते, अपने घर में अगर आप कुत्ता रखना चाहते हैं तब आप तीन कुत्ते रख सकते हैं। अगर मान लीजिए तीन कुत्ते भी नहीं रख सकते हैं तब आपके लिए बेस्ट ऑप्शन यही बन जाता है कि आप अपने घर में इस तरह से तीन कुत्ते जो कि चितकबरे यानी कि ब्लैक एंड वाइट कलर के होते हैं, ऐसे कुत्तों को आप रखिए। ये ब्लैक एंड वाइट जो कलर माना गया है वो केतु का माना गया है। केतु केतु यानी कि कुत्ता, ऊपर से ब्लैक एंड वाइट कलर, इनको आप घर में रखिए। और रखने की सही जगह ये आपको समझनी होगी, क्योंकि अगर हम रख भी लेते हैं तो हमें जगह का कई बार कंफ्यूजन रहता है कि हम किस डायरेक्शन में रखें। अगर आपको ये रखने हैं तो आपको रखना है नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन में या फिर ईस्ट की डायरेक्शन में, यानी कि पूर्व की दिशा में रख सकते हैं या फिर नॉर्थ वेस्ट में आप ये रखिए तो आपको केतु के यहाँ पर अच्छे प्रभाव मिलेंगे। केतु के साथ साथ आपके शनि के प्रभाव जो बुरे हैं वो भी सही होंगे। अब इसके साथ साथ कुछ और उपाय समझ लीजिए, आपको और उपाय क्या करने हैं। केतु को सही करने के लिए बृहस्पति की मदद ली जाती है। बृहस्पति को सही करेंगे तब केतु के फल सही होंगे, यानी कि ये दोनों आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। तो इसके लिए आप चांदी की डिबिया में केसर डाल के अपने पास रखिए, माथे पर केसर का तिलक लगाते रहिए और साथ ही साथ बड़े बुजुर्गों का आदर करते रहिए, कुत्तों की सेवा करिए, उन्हें दुत्कारिए मत, उन्हें लाते मत मारिए, उनके खिलाफ गलत शब्दों का इस्तेमाल मत करिए। अपने औलाद को भी यहाँ पर सही ढंग से आप रखिए, उनके साथ गाली गलौच मत करिए। कई बाप ऐसे होते हैं औलादों को गाली गलौच करते हैं, गाली गलौच करने से चीज़ें सही नहीं हो जाएंगी। आप थोड़ा सा कंट्रोल करिए, क्योंकि केतु खराब होगा तो शनि के असर ज़रूर ही खराब होंगे आपके। तो दोस्तों ये सब जानकारी आपके लिए काफ़ी काम आएगी। जो लोग सच में ही जिसे हम कहते हैं कि धन माया से आप दूर हो चुके हो, तो ये उपाय आपको धन माया के करीब लेकर आएगा। आपके जीवन से फाइनेंशियल जो दिक्कतें क्रिएट हो चुकी हैं उनको निकालने में काफ़ी सहायक सिद्ध होगा। ये मिट्टी के हैं, आप मिट्टी के भी रख सकते हैं। अगर मान लीजिए आप लाइफ टाइम रखना चाहते हैं तो पीतल के भी हैं, पर वो चीज़ें हो सकता है कि आपके बजट से कई बार बाहर जाएं, आप मिट्टी के भी रख सकते हैं। तीन डॉग के ही स्टैचू रखने हैं, इतना ज़रूर ध्यान रखिएगा, तीन से कम मत रखिएगा। हाँ, कई बार कंडीशंस कुछ और हो जाती हैं, कई बार हम कहते हैं एक डॉग ही काफ़ी है, पीतल का डॉग रख लीजिए, कई बार हम कहते हैं जोड़ा रख लीजिए, पर यहाँ पर शनि के लिए खासकर तीन डॉग के रखने का ही उपाय कहा गया है, और ये मिट्टी के या पीतल के, इसके अलावा कोई भी धातु के नहीं होने चाहिए। कोई और धातु के आप रखेंगे तो उनका वो असर नहीं आएगा, क्योंकि पीतल जो धातु होती है वो बृहस्पति की है, इतना ध्यान रखिए। पीतल जो धातु है बृहस्पति की है, इसीलिए बृहस्पति के साथ केतु, केतु यानी कि कुत्ता, दोनों को मिला के हमने बृहस्पति और केतु के असर को सही किया। तो इसी तरीके से ये उपाय अगर आप मिट्टी का आप रख सकते हैं तो रख लीजिए, क्योंकि मिट्टी में ये खतरा होता है कि कभी ना कभी टूट जाता है, आपका सेट खराब हो जाएगा, तो आप उस हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। कई बार आपके एरिया में नहीं मिलता है, अगर नहीं मिलता है तब आप उस चीज़ की टेंशन मत लीजिए। अगर आपको मंगाने हैं तो आपके एड्रेस पर ये प्राण प्रतिष्ठा कराकर आपके एड्रेस पर भेज दिए जाएंगे। बाकी आप कही हुई बातों पर गौर फरमाइए, सिर्फ डॉग के स्टैचू रखने से आपके उपाय नहीं होंगे, पूरी बातों पर गौर फरमाकर ही आप अपने जीवन को चलाइए, तब आपके शनि के जो बुरे प्रभाव हैं वो जीवन से निकलना शुरू हो जाएंगे।